नमस्कार दोस्तों, मैं Tridev कुमार आपका फिर से स्वागत करता हूं technical tridev YouTube channel में। दोस्तों आज का ये वीडियो उनके लिए भी है जिनके पास मैसेज आया है और उनके लिए भी है जिनके पास अभी तक ना कोई मैसेज आया है ना कोई कॉल आया है। तो दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखें, पूरी बात को सुने और उसके बाद दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें और दोस्तों हमारा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस वीडियो में हम सबसे पहले बात करेंगे उनके बारे में जिनके मोबाइल में free tablet laptop वाला मैसेज आया है और उसके बाद हम बात करेंगे उनके बारे में जिनके पास ना कोई कॉल आया है और ना कोई मैसेज आया है। तो दोस्तों जिनके पास SMS आया है वो भाई लोग तो खुशी हो गए होंगे क्योंकि वो अब ये कंफर्म हो गए होंगे कि उन्हें मिलना ही मिलना है, चाहे जब भी मिले। और दोस्तों जिनके पास SMS आया है उन्हें अब क्या करना है ये मैं आपको अब बताता हूँ। तो दोस्तों SMS आने के बाद अब आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आपके कॉलेज का लिस्ट आ गया और उस लिस्ट में आपका नाम है तो आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। अगर नहीं है तो फिर बस आपको अपने कॉलेज के लिस्ट का इंतज़ार करना है। जब तक आपका नाम लिस्ट में ना आ जाए तब तक आपको कॉलेज में या अपने दोस्तों में ये पता करना है कि न्यू लिस्ट आया है कि नहीं आया है। वैसे तो दोस्तों मैं न्यू लिस्ट के बारे में ए टू जेड अपडेट देते रहता हूँ अपने Telegram Channel पे। तो अगर आप Telegram Channel से नहीं जुड़े तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, आप जाकर के जल्दी से जुड़ जाना। जब भी कोई न्यू लिस्ट आता है, न्यू पीडीएफ आता है तो मैं Telegram Channel पर सबसे पहले अपलोड कर देता हूं, ठीक है। और दोस्तों जैसे ही आपका नाम लिस्ट में आ जाता है तो आपको कॉलेज के तरफ से एक कॉल आएगा। जब भी उन्हें देना होगा तो आपको सबसे पहले कॉल करेंगे, ठीक है। और जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो आपको लेकर जाना अपने कॉलेज में, वो आपको कॉलेज की तरफ से बता दिया जाएगा कि आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगेगा, ठीक है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं उनके बारे में जिन्हें ना कोई SMS आया है ना कोई कॉल आया है। तो दोस्तों देखिए, जिनका डाटा dg skhti portal पर कॉलेज द्वारा अपलोड किया गया है उन सभी को SMS आया है और जिनका डाटा dg skhti portal पर अपलोड नहीं है उन्हें कोई भी SMS या कॉल नहीं आया है। और दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि अभी थर्ड ईयर और सेकेंड ईयर वालों को पहले टैबलेट देना होगा तो सिर्फ उन्हें ही SMS भेजा गया हो। तो दोस्तों अगर आप सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर के नहीं हो तो फिर आपको अपने कॉलेज से पता करना होगा कि dg skhti portal पर स्टूडेंट का डाटा अपलोड किया गया है या नहीं किया गया। वैसे तो दोस्तों अगर SMS आया है तो ठीक है, अगर नहीं आया तो भी घबराने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों यूपी बहुत ही बड़ा स्टेट है, बांटने में तो टाइम लगेगा ही लगेगा। तो दोस्तों इंतज़ार कीजिए, आपका भी नाम लिस्ट में आएगा। और दोस्तों बहुत सारे लोगों को अभी भी SMS आ रहा है, तो दोस्तों घबराइए नहीं, इंतज़ार कीजिए, आपको भी कभी भी मैसेज आ सकता है। और दोस्तों Telegram Channel का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर ज़रूर से ज़रूर जुड़ जाएं, क्योंकि दोस्तों मेरे पास जो भी न्यू पीडीएफ आता है वो मैं सबसे पहले Telegram Channel पर अपलोड कर देता हूं। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और दोस्तों हमारा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।